तो आज फिर आ गया हूं आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेके, जिसका नाम है इस Ramzan Facebook Leads को WhatsApp पर Instant Follow Up Send करें, है ना। फेसबुक लीड एड जैसा कि आप जानते हैं, जिसकी हेल्प से हम फेसबुक पे एड्स वगैरह रन करते हैं। अब क्या होता है कि जैसे ही वहां से कोई फॉर्म फिल करेगा, आपका एड देखेगा तो उसको फॉर्म दिखेगा, वो फॉर्म फिल करेगा तो आपके पास न्यू लीड जो है जनरेट होगी। तो इस automation की हेल्प से क्या होगा कि जैसे ही लीड जनरेट होगी तो ऑटोमेटिकली उस फॉर्म फिल करने वाले को उसके WhatsApp पे एक फॉलोअप मैसेज जो है सेंड हो जाएगा, जिसके अंदर आपका एक छोटा सा ऑफर भी रहेगा। जी हाँ, ये हो सकता है एक automation की हेल्प से जो हम सेट करेंगे फेसबुक लीड एड और WhatsApp के बीच में, है ना। बट आप बोलेंगे कि दोनों ही डिफरेंट एप्लीकेशंस हैं, इन दोनों के बीच में कोई कनेक्शन तो है ही नहीं, तो आप कैसे करोगे? मैं करूंगा एक सॉफ्टवेयर की हेल्प से जिसका नाम है Pabbly Connect, जो कि एक automation एंड integration सॉफ्टवेयर है। ऊपर से फ्री सॉफ्टवेयर भी कह सकते हैं क्योंकि हंड्रेड टास्क मंथली के फ्री देता है और फ्री में हम जो है अकाउंट भी बना सकते हैं। तो फिर देर किस बात की है, चलिए आपको भी मैं सिखा देता हूं कि कैसे आप भी आपके इस automation को ऑटोमेट कर सकते हैं अपने अपने अकॉर्डिंग, जैसा भी आप चाहते हैं, मैसेज सेंड करना चाहते हैं या फिर अपनी लीड्स को कुछ ऑफर सेंड करना चाहते हैं तो आप भी कर सकते हैं। ये बिल्कुल मैं पूरी प्रोसेस बताऊंगा कि कहां पे क्या करना है क्या नहीं करना है, अभी अपनी स्क्रीन पर।
ओके, सबसे पहले हम अपने ब्राउज़र में टाइप करेंगे P A double B L Y Pabbly dot com press enter. ये है ऑफिशियल वेबसाइट। क्लिक करेंगे साइन अप फ्री पे अपना अकाउंट एकदम फ्री में बनाने के लिए। मैं ऑलरेडी अपना अकाउंट बना चुका हूँ, that's why मैं क्लिक करूँगा साइन इन पे। फर्स्ट ऑप्शन आएगा हमारा Pabbly Connect का, क्लिक करूँगा एक्सेस now पर। एक्सेस now पर क्लिक करने के बाद ओपन हो जाएगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। ओके, डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। Then right hand side में हमारा क्रिएट वर्कफ्लो का ऑप्शन रहेगा, उस पर क्लिक करेंगे। Then अभी मैं अपने वर्कफ्लो को एक नाम दे दूंगा, मैं नाम दे देता हूँ Facebook lead ads to WhatsApp. Okay, मैंने नाम दिया Facebook lead ads to WhatsApp. आप अगर कुछ और नाम देना चाहते हैं तो आप वो नाम भी दे सकते हैं। एक इंपॉर्टेंट बात, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी ये सेम वर्कफ्लो अपने अकाउंट में यूज़ कर पाओगे, वो भी एकदम फ्री में। वर्कफ्लो को नाम देने के बाद सामने दो विंडोज़ आ गई, ट्रिगर और एक्शन की, दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं integration में। Trigger means when this happens, जब भी ऐसा हो। एक्शन का मतलब do this, ऐसा कर दो। टॉपिक क्या है हमारा, हम चाहते हैं कि हमारे फेसबुक लीड एड के फॉर्म को जब भी कोई फिल करे तो ऑटोमेटिकली उसको उसके WhatsApp पे एक फॉलोअप मैसेज जो है सेंड हो जाए, जिसके अंदर एक छोटा सा ऑफर भी है। ओके, सो उसके लिए हम क्या करेंगे, उसके लिए हम सबसे पहले तो हमारी फर्स्ट एप्लीकेशन में चूज़ कर लेंगे फेसबुक लीड एड्स को। सर्च किया और चूज़ कर लिया फेसबुक लीड एड्स को। Then trigger event में चूज़ करेंगे new lead instant beta. Okay, then connect पे क्लिक करेंगे कनेक्शन के लिए, उसके बाद ऐड न्यू कनेक्शन पे, then connect with Facebook lead ads पे। Then connection successfully हो जाएगा क्योंकि मेरा फेसबुक का अकाउंट ऑलरेडी लॉगिन है, जैसा कि आप देख रहे हैं, है ना। आप भी कनेक्शन करने से पहले मेक श्योर कर लीजिएगा कि आपका अकाउंट लॉगिन है या नहीं।
कनेक्शन होने के बाद मेरे सामने सबसे फर्स्ट फील्ड आई है पेज की। सो यहाँ से मैं पेज सेलेक्ट कर लूँगा जिस पेज के अंदर मेरा फेसबुक लीड एड फॉर्म है। सो वो पेज है केसर स्वीट्स। ओके, तो ये सारे पेजेस के नाम है जो भी मेरे अकाउंट में मौजूद हैं, दिखा देता हूँ आपको। अभी पहले मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ केसर स्वीट्स को। ओके, सो केसर स्वीट्स एक पेज है, है ना, जिसके अंदर लीड जनरेशन फॉर्म है जिसका नाम है स्वीट्स ब्रोशर फॉर्म। मैं चाहता हूँ कि इस फॉर्म को जब भी कोई फिल करे तो ऑटोमेटिकली उसको WhatsApp मैसेज सेंड हो। तो सबसे पहले तो मैं आपको पेजेस दिखा देता हूँ। ये सारे पेजेस हैं मेरे, है ना, अकाउंट के अंदर जो मौजूद हैं। केसर स्वीट्स वाला पेज मैं आपको दिखा देता हूँ ओपन करके अभी। ओके, यहाँ पे मैं सर्च कर लेता हूँ कंट्रोल एफ करके केसर, ठीक है। सो ये आ गया केसर स्वीट्स के नाम से, है ना। सो ये वो पेज है केसर स्वीट्स के नाम से और इसी के अंदर जो है ये हमारा फॉर्म है जिसका नाम है स्वीट्स ब्रोशर फॉर्म। मैं चाहता हूँ कि जब भी इसको कोई फिल करे तो ऑटोमेटिकली WhatsApp पे उसकी डिटेल्स जो है WhatsApp पे उसको एक मैसेज सेंड हो जाए। तो अभी आप लोग देख ही चुके हैं कि मैंने यहाँ पे जो है अपना फॉर्म भी, पेज भी सिलेक्ट कर लिया है केसर स्वीट्स के नाम से और लीड जनरेशन फॉर्म भी सिलेक्ट कर लिया है, ठीक है। अब मैं सिंपली क्लिक कर देता हूँ यहाँ पे save and send test request पे। ओके, तो जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ शो हो रहा है waiting for webhook response. Means अब जब भी मेरे इस फॉर्म को कोई फिल करेगा, इस इंटरनेट पे कोई भी फिल करेगा ऐड को देख के, तो ऑटोमेटिकली उसकी डिटेल्स Pabbly Connect यहाँ पे अपने पास कैप्चर कर लेगा। तो चलिए एक बार इस फॉर्म को फिल करके चेक करते हैं कि डिटेल्स कैप्चर होती हैं कि नहीं। ओके, सो मान लीजिए मेरा ईमेल एड्रेस है Gary Monroe six double seven at the rate Gmail dot com और जो मेरा फुल नेम है वो है गैरी मॉनरो और जो मेरा फ़ोन नंबर है वो है eight two six nine. Okay, यहाँ पे मैं फ़ोन नंबर ऐड कर देता हूँ eight two six nine three double six nine one three, ठीक है। नेक्स्ट पे क्लिक करके फॉर्म को कर देता हूँ मैं सबमिट, ठीक है। फॉर्म सक्सेसफुली सबमिट हो गया है। चल के चेक करते हैं Pabbly Connect के पास इस फॉर्म की डिटेल्स पहुँची हैं या नहीं। ओके, सो यस, जैसा कि आप देख रहे हैं तुरंत रिस्पॉन्स रिसीव्ड हुआ है हमारे सामने, है ना। और हमारे सामने जो है सारी की सारी डिटेल्स जैसे कि आप देख पा रहे हैं, है ना, जो भी मैंने ईमेल एड्रेस फिल किया था और फर्स्ट नेम फिल किया था और फ़ोन नंबर फिल किया था वो सब मेरे सामने है। सो, अभी हम सक्सेसफुली इंटीग्रेट कर चुके हैं हमारे फेसबुक लीड ऐड को Pabbly Connect से। अब जब भी हमारे फेसबुक लीड ऐड के इस फॉर्म को जिसको अभी मैंने फिल किया उसको कोई फिल करेगा तो ऑटोमेटिकली Pabbly Connect उसका डेटा कैप्चर कर लेगा। अब मैं Pabbly Connect को ऑर्डर देता हूँ कि जो भी फॉर्म फिल कर रहा है उसका जो भी नंबर है WhatsApp नंबर, उस नंबर पर उन्हें एक फॉलोअप मैसेज सेंड करो। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, सेकेंड एप्लीकेशन में जाऊँगा और WhatsApp बाय 360 डायलॉग को चूज़ कर लूँगा, क्योंकि WhatsApp से हम डायरेक्टली मैसेज सेंड नहीं कर सकते, इसलिए हम हेल्प ले रहे हैं 360 डायलॉग की, क्योंकि 360 डायलॉग के पास WhatsApp की ऑफिशियल एपीआई का एक्सेस है, that's why. And 360 dialogue जो है वो हमारा खुद का कोई Pabbly Pabbly Connect का कोई फीचर या टूल नहीं है, ये एक थर्ड सॉफ्टवेयर है जिसको आपको अलग से ख़रीदना पड़ेगा, परचेस करना पड़ेगा, है ना। और इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे दिया है, बाय लिंक, आप जाके वहाँ से खरीद सकते हैं। और इसके लिए मैं हम लोग आपके लिए एक फेवर कर सकते हैं कि हमारे थ्रू अगर आप इसको ख़रीदते हैं तो आपको एक बहुत ही रीजनेबल प्राइस में ये मिल जाएगा।
एक्शन इवेंट में हम चूज़ करेंगे सेंड टेम्पलेट मैसेज को, क्योंकि एक टेम्पलेट मैसेज ही हम सेंड करने वाले हैं। Then connect पे क्लिक करेंगे, उसके बाद ऐड न्यू कनेक्शन पे। कनेक्शन बनाने के लिए एपीआई की और डोमेन की ज़रूरत लगेगी, उसके लिए चलना होगा 360 डायलॉग के अकाउंट पे। तो ये है 360 डायलॉग के अकाउंट का डैशबोर्ड। लेफ्ट हैंड साइड पे WhatsApp अकाउंट है, उस पर क्लिक करेंगे। Then यहाँ पे ऑप्शन आएगा जनरेट एपीआई की का। इस पर जैसे ही क्लिक करूँगा तो एक एपीआई की जनरेट होगी जिसको कॉपी करना होगा और यहाँ पे आके पेस्ट कर देना होगा। Then domain के साथ भी ऐसा ही करके क्लिक करना होगा सेव पे, तो मेरा जो कनेक्शन है वो सक्सेसफुली हो जाएगा। बट एक इंपॉर्टेंट बात बता देता हूँ कि इस एपीआई की को बार बार जनरेट करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, एक ही बार जनरेट कीजिए और उसी का यूज़ जो है आप मल्टीपल एप्लीकेशंस में कीजिए। मैं भी एक बार जनरेट कर चुका हूँ एपीआई की को, that's why दोबारा नहीं करूँगा। सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन पे क्लिक करके सेव पे क्लिक कर दूंगा तो कनेक्शन जो है सक्सेसफुली हो जाएगा 360 डायलॉग का Pabbly Connect से, है ना। सो कनेक्शन जैसा कि आप देख रहे हैं कनेक्टेड है मेरा WhatsApp by 360 dialogue Pabbly connect से। कनेक्ट होने के बाद सबसे फर्स्ट फील्ड आई है टेम्पलेट की, तो यहाँ से हमको चूज़ करना है टेम्पलेट। ओके, ये मुझसे पूछ रहा है कि सर कौन सी टेम्पलेट जो है आप सेंड करने वाले हैं, सेंड करना चाहते हैं। ओके, सो यहाँ पे मैं जैसे क्लिक करूँगा तो मेरी सारी की सारी टेम्पलेट्स के नाम आने लगेंगे, है ना। सो जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे आ, मैं आपको इंट्रोड्यूस करा देता हूँ। सबसे पहले तो अपनी टेम्पलेट से क्लिक करूँगा मैनेज टेम्पलेट्स पे, तो आज तक जितनी भी क्रिएट की हैं वो सब सामने आ जाएंगी। जैसे कि आप देख रहे हैं कई सारी टेम्पलेट्स मैंने क्रिएट की हुई हैं। आप भी आपकी खुद की टेम्पलेट्स जो हैं क्रिएट कर सकते हैं। जस्ट आपको क्लिक करना होगा ऐड टेम्पलेट पे, कुछ बेसिक सी डिटेल्स ही आपसे मांगेगा, यहाँ पे ऐड कीजिए, अपने अकॉर्डिंग टेम्पलेट को सेट कीजिए, then click कीजिए प्रीव्यू एंड सबमिट पे। Then ये अप्रूवल के लिए जाएगा पेरेंट कंपनी फेसबुक के पास। फेसबुक इसे आधे घंटे से लेकर अड़तालीस घंटे के बीच में जो है अप्रूवल दे देगा। Then आप भी आपकी खुद की टेम्पलेट यूज़ कर सकते हैं बिना किसी परेशानी के। ओके, सो आज मैं जिस टेम्पलेट का यूज़ करने वाला हूँ उसका नाम है PTM। Okay, PTM से मैंने नाम से ये टेम्पलेट बनाई है। टेम्पलेट को ओपन करके दिखा देता हूँ एक्चुअल में होती कैसी है। मान लीजिए सीधी भाषा में बोलूँ तो एक मैसेज जो है वो आपने पहले से टाइप करके रखा हुआ है, आप उसे जब भी ज़रूरत पड़ रही है आप उसको सेंड कर रहे हैं। टेम्पलेट की सही भाषा में मतलब ये है। ओके, सो टेम्पलेट के अंदर आप देख रहे होंगे लिखा है डियर, डियर के बाद करली ब्रैकेट में वन और यहाँ पे भी करली ब्रैकेट में टू थ्री फोर ये लिखा है। ये क्या है? तो ये है वेरिएबल्स। ये हर मैसेज में चेंज होने वाले हैं मेरे अकॉर्डिंग, that's why मैंने इन्हें वेरिएबल बनाया। आपके अकॉर्डिंग जो भी वर्ड्स आपके हर मैसेज में चेंज होंगे आप उन्हें वेरिएबल्स बना दीजिएगा। ठीक है, जैसे कि डियर के बाद ऑब्वियस सी बात है कस्टमर का नेम आएगा डियर गैरी मॉनरो। जैसे कि गैरी मॉनरो ने नाम फिल किया तो अभी यहाँ पे गैरी लिख दिया तो यहाँ पे गैरी मॉनरो हो गया। यहाँ पे अगर मैं लिख दूंगा हैदर तो यहाँ पे हैदर हो जाएगा, है ना। और नीचे आ जाते हैं, this is to inform you, this is to inform that a PTM is being held on, यहाँ पे हमारी डेट आ जाएगी, है ना। Okay, so I am really sorry, हम ये वाली टेम्पलेट नहीं यूज़ करने वाले हैं, है ना। ये पीटीएम वाली दूसरी टेम्पलेट है, बाकी मैंने टेम्पलेट सेम ही होती हैं, आप समझ ही गए होंगे टेम्पलेट क्या होती है। तो ये समझ लीजिएगा कि मैंने इसको एक एग्जांपल के लिए आपको दिखा दिया। टेम्पलेट हम इस तरीके की होती है ना। वेरिएबल्स भी आप समझ गए और टेम्पलेट भी आप समझ गए। तो हम टेम्पलेट जो यूज़ करने वाले हैं उसका नाम है Ramzan, okay है ना, Ramzan offer. Okay, Ramzan offer वाली ये टेम्पलेट है, ये हम यूज़ करने वाले हैं ना। <clears throat> सो टेम्पलेट हमारी कुछ इस तरह से रहेगी। हेलो, यहाँ पे वेरिएबल फिर आ गया फर्स्ट, है ना, तो हेलो के बाद कस्टमर का नेम आता है, ऑब्वियस सी बात है। तो मान लीजिए इस बार कस्टमर का नेम है Haider. Hello Haider, may Allah always guide you all throughout your journey in life. I wish this Ramzan will infuse you with courage that will help you be triumphant over the adverse adversities adversities of life. This this Ramzan we have a offer for you. और यहाँ पे ऑफर आ जाएगा हमारा, देन थैंक यू और हमारी कंपनी का नाम। ओके, सो इस तरह से ये टेम्पलेट हमारी है। ओके, सो इस टेम्पलेट को मैं चूज़ कर लेता हूँ सबसे पहले तो, जिसका नाम है रमज़ान ऑफर। ओके, सो यहाँ पे सर्च करूँगा रमज़ान ऑफर। ओके, सो यहाँ पे मैंने टेम्पलेट क्रिएट करी है। आप और दूसरी तरीके से और कोई दूसरा मैसेज भेजना चाहें तो आप दूसरी टेम्पलेट जब क्रिएट करें तो अपने अकॉर्डिंग जैसा मैसेज लगाना चाहते हैं वैसा लगाइए। ओके, सो यहाँ पे रमज़ान ऑफर नाम की टेम्पलेट चूज़ कर ली है हमने। नेम स्पेस को वैसा ही रहने देंगे। लैंग्वेज कोड ई एन का मतलब इंग्लिश होता है। देन रेसिपिएंट मोबाइल नंबर जो कि रिक्वायर्ड है हमें यहाँ इस ब्लैंक फील्ड में ऐड करना है कि जिसको हम मैसेज सेंड करने वाले हैं उसका मोबाइल नंबर हमें यहाँ ऐड करना है। ओके, सो मोबाइल नंबर कहाँ से मिलेगा? ये रहा mobile number, Facebook lead ad से जो डेटा मिला है वो डेटा। ओके, सो ये डेटा मुझे ऐड करना है इस ब्लैंक फील्ड में। तो ऐसा करने के लिए मुझे एक टेक्निक का यूज़ करना होगा जिसको हम कहते हैं मैपिंग। मैपिंग में हम हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन का डेटा एक्शन एप्लीकेशन में ऐड कर सकते हैं। ओके, कैसे करेंगे? ब्लैंक फील्ड में क्लिक किया, नीचे ऑप्शन आया फेसबुक लीड ऐड का, क्लिक किया फेसबुक लीड ऐड पे, नीचे स्क्रॉल किया, ये रहा फ़ोन नंबर, क्लिक करके मैप कर दिया। सिंपल, आ, कोई बड़ा टास्क नहीं है ना। और मैप करना बहुत ज़रूरी है, इंपॉर्टेंट है। इफ़ अगर आप मैप नहीं करेंगे डेटा को तो आपका जो automation है वो ऑटोमेटिकली काम नहीं करेगा चेंज होके दोबारा। ओके, देन आ जाता हूँ नीचे बॉडी फील्ड वन पे। ओके, सो एग्जाम्पल जैसा कि नेम दिया है बॉडी फील्ड वन, ये रही बॉडी फील्ड वन। हेलो के बाद हैदर आएगा, है ना, हैदर आएगा मीन्स कस्टमर का जो है नेम आएगा जिसने फॉर्म फिल किया है। ओके, सो यहाँ पे जिसने फॉर्म फिल किया है उसका नाम हम मैप कर देते हैं। ये रहा फुल नेम, मैप कर दिया, सिंपल। एंड बॉडी फील्ड टू के अंदर ऑफर आएगा। ओके, सो जो भी ऑफर हो आपका, सो मैं लिख देता हूँ twenty percent, twenty percent off on kaju katli. Okay, एक रैंडम सा ऑफर। ओके, सो यहाँ पे मैंने दे दिया, सभी को दे रहा हूँ मैं जो भी फॉर्म फिल कर रहे हैं उन सभी को। ओके, देन यहाँ पे बॉडी फील्ड थ्री के अंदर कंपनी का नेम, सो कंपनी का नेम है केसर स्वीट्स, केसर स्वीट्स, ठीक है, केसर स्वीट्स नाम से कंपनी है। देन आप क्लिक करूंगा save and send test request पे, तो जैसे ही save and send test request पे क्लिक करूंगा इस WhatsApp नंबर पे तुरंत एक मैसेज जो है सेंड हो जाएगा। चलिए करके देखते हैं। क्लिक किया मैंने save and send test request पे, है ना। So save and send test request पे क्लिक करने के बाद रिस्पॉन्स रिसीव्ड हुआ और तुरंत मेरे पास एक मैसेज आया, क्योंकि मैंने इस WhatsApp नंबर का WhatsApp वेब ऑलरेडी ओपन करके रखा था अपने पास, दैट्स वाई मेरे पास ये मैसेज आ गया। ओके, सो जैसा कि आप देख रहे हैं, ओपन करके देख लेते हैं। Hello Gary Monroe, may Allah always guide you all throughout your journey Journey is in uh, in life. I wish this Ramzan will infuse you with courage that will help you be triumphant over the adversities of life. This Ramzan we have a offer for you, 20% off on Kaju Katli. Thank you Kesar Sweets. तो ये मैसेज की प्रेजेंस बता रही है कि हमने हमारा automation जो है सक्सेसफुली सेट कर दिया है। सिंपली हमें क्लिक करना है सेव पे और अब हमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, सारा काम हमारा जो है सॉफ्टवेयर करेगा। क्या करेगा सॉफ्टवेयर? जैसे ही कोई आएगा और हमारा फेसबुक लीड एड फॉर्म का फॉर्म फिल करेगा, जो कि जिस फॉर्म का नाम है स्वीट्स ब्रोशर फॉर्म और जो पेज में है केसर स्वीट्स नाम के, उसको कोई फिल करेगा तो ऑटोमेटिकली उसको उसके WhatsApp पे एक इस तरह का मैसेज सेंड हो जाएगा जिसके अंदर आके उसका नाम होगा जिसने फॉर्म फिल किया है और यहाँ पे उसका ऑफ़र होगा। ठीक है, इस तरीके का ये automation हमने सेट कर दिया है और ये इस automation में हमारे इन्वॉल्वमेंट की एक परसेंट भी ज़रूरत नहीं है, सारा काम सॉफ्टवेयर करेगा, सब कुछ ऑटोमेटिकली होगा। ना सिर्फ इन एप्लीकेशंस को Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट कर सकते हो, ऑटोमेट कर सकते हो बिना किसी परेशानी के। जाते जाते एक बात फिर से बता देता हूँ कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी ये सेम वर्कफ्लो अपने अकाउंट में यूज़ कर पाओगे, वो भी एकदम फ्री में।
इस वीडियो से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस होते हैं, आपके क्वेरीज होती हैं, या फिर आप मुझसे बात करना चाहते हैं, मेरी टीम से बात करना चाहते हैं, तो आप हमसे अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं यहाँ दी गई लिंक पर। और आपको अगर Pabbly Connect की प्राइसिंग जाननी है तो वो आपको ये दी गई लिंक पर मिल जाएगी। और जाते जाते एक बात बता दूं कि हमारा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। थैंक्स.